हेलो स्टुदेंट आज हमनों क्लास टेंथ का चैप्टर पेयर ओफ लिनेर एक्विशन इन्टु वैरियाबल उसका एक्सरसाइज 3.2 क्वेशी नमबर आज हमनों 2 देखेंगे ठीक है तो क्वेशी नमबर 2 क्या करें चलिए देखते हैं हम लोगो क्या करें हम लोगो क्या करें हम लोगो जो एक्विशन दिया ठीक है उसका हम लोगो क्या करें एक्विशन दिया है वह लोगो लोगो करते हैं घ्राफ में ठीक है तो छेले हम लोग पता करना है, हमलोग करें पर हैंपर A1, A1, B1, C1 क्या है यह हमलोग का A1 क्या है, FIRST मतलब कि यह FIRST equation का, ठीक है Quesn है पहला है Quesn की बात करें, ठीक है, जैसे की A1, B1, A1, B1 और C1 के हमलोग का वियारम ज़ाऋ है ? असलम आओ करना है ? एक्स का अर बीटू कहा है ? सबस्यास है ? नवे फ़ाणको यहां दिया है ? हम लोगे को यह क्या करना है ? देखना है ठीके ? कि यह जो हम लोग को एक्विशन देश को जो हम लोग क्या करेंगे ग्राफ में लाइन ड्रो करेंगे तो कैसा होगा इंटरसेक्ट होता है ठीक है यह जो एक्विशन क्या है जो लाइन होगा इंटरसेक्ट होगा या क्या होगा पैरलल होगा या कोइंसिडेंट होगा ठीक हो ह हम लोग किस काा ratio हम यूग किस हम लोगे one by betupa करें घर अगर E1 बाय टू इक वर यॡव़ टीविवन нут डो having टूकर लाइन इंट्रसक्टिंग करेंगा ठीख है तो हम लोग कोइंसिडेंट लाइन होगा ठीक है अगर हम लोग का a1 by a2 equal to b1 by b2 ठीक है equal हो लेकिन c1 by c2 not equal हो तो हम लोग को क्या हो लाइन parallel होगा ठीक है चलिए हम लोग इसको solve करेंगे तो आपको ज्यादा समझ वाएगा ठीक है यह basic चीस था आपको समझाने के लिए मैंने बताया ठीक है इसको याद रखेंगा ठीक है आप से पहले सबसे पहले एक्विशन लिख लेते हैं ताकि आपको problem ना हो ठीक है 7x plus 6y minus 9 equal to 0 इसको बनाएंगा ता आपको ज्यादा समझ भाएंगा ठीक है चलिए हम लोग एक्विशन यह था है यह रहा हम लोग चलिए है फिल लिख देते हैं सॉलुशन में क्या को लिखेंगे सॉलुशन में यहां से देते हैं आप कम्पेरिंग comparing these equation with a1x b1y plus c equal to c1 equal to 0 and a2x plus b2y plus c2 equal to 0 हम लोग क्या करेंगे इस हम लोग के equation यह किसे compare करेंगे इससे करेंगे ठीक है तो हम लोग का a1 क्या हो जाएगा सिद्धेन को फाइब ठीक है 21 कितना हो जाएगगा 21 कितना हो जाएगा कव conspiracy स्फितना हो जाएगा एốn नहां पर देखिए एक टू कितना हो जाएगा एक टू को सेटन टरू कितना है 9-9 अब चलिए क्या करेंगे इसका हम लोग रेशिव निकाल के अब चलिए देखते हैं अभी किसी कटेगा भी निटी का छोड़ देंगे फिर देखेंगे अब चलिए अब देखेंगे अभी कितना हो जागा सब्सक्राइब चलिए यहां पर देखते क्या होगा हम लोग कितना दिए एट बाइ माइनस नाइन ठीक है अब सब्सक्राइब देखेंगे यहां पर देखेंगे कर दोगी क्या देखेंगे हम लोग Campaign देंगे лишь कि एंवऑन बाइ टू नॉट इक्वल टू दीवान वाई वी तो वह लोगों क्या होगा लाइन्स समयाफ लगे लिफिए लिएनिन और देखuledण आगे देखते हैं कैसे बनेगा चलिए हम लोग का first number का answer आगे क्या है वो हम लोग को क्या होगा first equation जो को क्या होगा वो कैसे lines होगा intersecting होगा ग्राफ मैं जब हो इसको draw करेंगे आप चलिए second number का देखते है ठीक है second number का equation हम लोग क्या करें चलिए देखते है 9x plus 3y equal to 12 है first equation और second equation के है 18x plus 6y sorry यहां पर equal to नहीं होगा गलस दिखा गया 9x plus 3y plus 12 equal to 0 second equation हम लोग क्या हो जाएगा 18x plus 6y plus 24 equal to 0 equation मिला लेते हैं हम लोग का सही है 9x plus 1218 चलिए सही है ठीक है आप चलिए हम लोग इसको solve करेंगे second number का फिर से हम लोग क्या करेंगे वह ही लिख देंगे हम लोग क्या लिखेंगे हम लोग फस्त में वही comparing comparing the equation ठीक है with a1 x plus b1 y plus constant term हम लोग का c1 equal to 0 and फिर क्या करेंगे फिर से हम लोग का a2 x plus b2 y plus c2 constant term हम लोग का equal to 0 ठीक है ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे चलिए देखते हैं हम लोग का a1 कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा ठीक है फिर b1 कितना हो जाएगा a1 हम लोग का 9 a b1 कितना है 3 ठीक है और हम लोग का c1 मतलब constant term first equation का constant term क्या है 12 तो c1 क्या हो जाएगा 12 ठीक है आप देखें क्या a2 क्या हो जाएगा second equation का x का coefficient कितना हो जाएगा 18 फिर b2 क्या हो जाएगा second equation का y का coefficient तो जाएगा 6 और c2 हम लोग क्या हो जाएगा second equation का constant term तो 24 चलिए देखे आप इसको कैसे बनाएंगे ठीक है चलिए देखें आप ए 1 कितना है सॉरी ए ए 1 बाइ ए 2 कितना हो जाएगा हम लोग का 9 by 18 कैंसिल हो जाएगा देखे 9109 920 18 कितना है यह 1 by 2 ठीक है अब इसी परकार से बी 1 by 2 हम लोग करेंगे निकालेंगे 3 by 6 है ग्याइट हो जाएगा 310 3226 यह भी कितना है 1 by 2 ठीक है आप देखें हम लोग करेंगे c1 by c2 ठीक है तो क्या हो जाएगा 12 by 24 यह भी कैंसल हो जाएगा 1210 1220 24 तो 1 by 2 अब यहाँ पर देखें हम लोग का क्या है जो हम लोगा हम लोग ने इसका रिस्यो किया है A1 by A2 ठीक है फिर B1 by B2 और C1 by C2 तीनों क्या रहा है एक्वाल आ रहा है ठीक है तो हम लोगा क्या कहा जाएगा A1 by A2 equal to B1 by B2 equal to C1 by C2 ठीक है यह हम लोगा तीनों equal है जब तीन उसपण भी कला आता है तो हम लोगोंगा जो सी टू wी एकॉल होगा विधे व्लोंगा एब फांव lines of this equation are coincident क्या बनेगा हम लोग का line coincident ठीक है ठीक है अब दिख रहा है coincident ठीक है student आप चलिए हम लोग third number का second number का भी हम लोग का आ गया आप चलिए third number का देखते है third number का equation हम लोग का क्या खारे है चलिए देखते है 6x minus 3y plus 10 equal to 0 आप लिख देखते हैं पास sequence second equation है 2x minus y plus 9 equal to 0 ठीक है student आप चलिए fifth से हम लोग इसको क्या करेंगे solution में इसका देखेंगे comparing comparing the equation with किसके साथ comparing करें हम लोग a1 x plus b1 y plus c equal to 0 फिर क्या होगा and a2 x plus b2 y plus हम लोग क्या हो जाएगा यह हम लोग का сी do equal to zero ठीक है student आप देखिए क्या करेंग tramCK a1 क्या हज़एगा a1 हम लोग क्या होता a1 first equation का x का coefficient first equation का x का coefficient कितना होज़एगा 6 ठीक है comma b1 क्या होज़एगा quantum equipment कितना है minus 3 ठीक है फीर c1 क्या होगा c1 हम लोग फर्स्ट एक्वेशन को constant term क्या होगा 10 अब इसी परकार से A2 क्या होगा second equation का x कोफेशन 2 B2 क्या होगा second equation का y कोफेशन कितना minus 1 ठीक है question हम लोगा सही है एक बार देख लेते doubt लग रहा है मिरको question चलिए सही हम लोगा ठीक है आप देखिए हम लोगा क्या हो जाएगा c2 c2 क्या हो जाएगा हम लोगा second equation का constant term तो 9 ठीक है आप चलिए A1 by A2 ठीक है कितना है 6 by 2 क्या है 6 by 2 cancel हो जाएगा 2 1 जा 2 2 3 जा 6 कितना आ गया 3 आप यहाँ पर देखे B1 by B2 क्या होगा minus 3 by 1 minus 3 by minus 1 ठीक है minus minus cancel हो जाएगा 3 बचेगा ठीक है अब यहाँ पर क्या हो C1 by C2 क्या अतना है 10 by 9 ठीक है तो यह ने cancel होगा इसको छोड़ देंगे ठीक है आप देखिए हाप इस्टिट्ट क्या करेंगे हम लोगा क्या होगा A1 by A2 एक्वाल आएग इसके lines of these equations are क्या होगा पैरलल ठीक होता है तो हम लोग कही हो जाएगा ठीक है सोच्टिट्ट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू